हाय दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के। इस video ke andar मैं आपको ये bataunga कि kaise आप लोग एडवर्टाइजमेंट से छुटकारा पा सकते हैं। अब जो जो मैं करूँगा वो आपको अपने फ़ोन में करना है और उसके बाद आपको कभी भी कोई भी एडवर्टाइजमेंट परेशान नहीं करेगी, ठीक है। चलो फिर स्टेप्स देख लो मैं क्या करने वाला हूँ, उसके बाद वो आप कॉपी कर लेना। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को खोल लेना है। यहाँ पर आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने कुछ इस तरीके के ऑप्शंस आ रहे होंगे, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको प्राइवेट डीएनएस का एक ऑप्शन मिलेगा, वो ऑफ रहता है, आपको उसको ऑन करना है। कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ टच करना, उसके बाद इस तरीके से आएगा। आपको जो है थर्ड वाला ऑप्शन चूज़ करना है, इसका नाम है डीसाइनेटेड प्राइवेट डीएनएस। जैसे ही आप इसको टच करोगे इस तरीके से आपके सामने एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको जो है एक वेबसाइट का नाम लिखना है, मैं आपको नाम बताता हूँ, D N S dot AdGuard dot com. ये एक ऐसी वेबसाइट है जिसके डी एन एस से आप कनेक्ट हो सकते हैं और आपको उसके बाद कोई भी किसी भी तरह की ads नहीं शो होगी, क्योंकि ये वेबसाइट जो है ads को ब्लॉक करने के लिए बनाई गई है। अगली बार जब भी आप अपना इंटरनेट ऑन करेंगे आपको किसी भी तरह की किसी भी एप्लीकेशन पे या किसी वेबसाइट पे कोई भी ads परेशान नहीं करेगी। आप लोग एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और नीचे कमेंट करके बताएं। तो दोस्तों यही था इस video में, बहुत ही सिंपल और आसान स्टेप। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी एप्लीकेशन की फालतू की ऐड से छुटकारा पा सकते हैं और ये हंड्रेड परसेंट काम करता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई करें और मुझे नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको रिज़ल्ट कैसा मिला। इस video को देखने के बाद ट्राई करें और जो भी एप्लीकेशन आपको ads दिखाकर परेशान करती है फिर वो ads दिखा रही है कि नहीं। दोस्तों ये मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना ताकि मुझे पता चले कि आपने ये video देखी है और आपके लिए ये हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं video को यहीं पर एंड करता हूँ। ये video आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना। video अच्छी लगी तो लाइक करके जाना।